हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल भाई? This is Zeeshan your maths mentor और आप सभी का स्वागत करता हूं मैं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर। भाई class 10th के लिए आज लेकर आया हूं arithmetic progression का डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन का पार्ट 4। आज हम कुछ अच्छे क्वेश्चंस और करेंगे पार्ट 4 में। बॉस हमें कुछ क्वेश्चन का सेट मिला है, अब हम ये क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करेंगे। समझ लेना डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस हैं। पेन, कॉपी, नोटबुक जो कुछ भी लेकर बैठना है बॉस जल्दी से ले आओ, because loose नहीं होना है, ठीक है ना। लूजनेस बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। हमें सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, सारे क्वेश्चंस एक एक करके एक एक स्टेप देखेंगे बॉस कैसे इन सारे क्वेश्चंस को हम अटेम्प्ट करने वाले हैं। आज एक एक फॉर्मूला जो अप्लाई होने वाला है बताऊंगा, कैसे उनके कंपोनेंट्स यूज करे जाते हैं ये भी बताऊंगा, ठीक है। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। आज class 10th arithmetic progression का डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस पार्ट 4 में। चलो boss, this is our first question. पहला क्वेश्चन कहता है find the sum of first 24 terms of AP. ये अपन को बॉस एपी दी गई है, this is an AP given to us. अब 5, 8, 11, 14 ये एपी दी गई है, तो सबसे पहले आप इसमें फर्स्ट टर्म निकाल लो बॉस। 5 सबसे पहले लिखा है तो ए हो जाएगा हमारा फर्स्ट टर्म 5, ठीक है। इसके बाद हम निकालेंगे डिफरेंस जो कि होगा कॉमन। कॉमन डिफरेंस डी से डिनोट किया जाता है बॉस, और डी कैसे निकलता है बच्चा? कोई भी नंबर से पीछे वाला नंबर जो एपी है उसमें किसी भी टर्म से उसके पीछे वाला टर्म माइनस कर दो। जैसे सर ये ए टू है, सेकंड टर्म है, इससे पीछे वाला 5 माइनस कर दो। सर 8 माइनस 5 आप जब करोगे तो इक्वल टू में डी आ जाएगा सर 3, ठीक है बॉस। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आराम से समझा रहा हूं और आराम से ही समझाऊंगा, ठीक है सर। हमें निकालना है find the sum of 24 terms. भैया एन भी दे दिया, नंबर ऑफ टर्म्स दे दिया 24 बॉस, ठीक है 24। Sir sum of n terms of an E का फॉर्मूला क्या होता? Sum of n terms of an AP का फॉर्मूला क्या होता है? तो सर सबसे पहले अपन फॉर्मूले पे नजर मारेंगे। Sir sum of n terms of an AP होता है बॉस, चार फॉर्मूले होते हैं वैसे इसके। तो सबसे पहला फॉर्मूला देखेंगे n upon two bracket two a plus bracket n minus one bracket close d, ठीक है बॉस। ये होता है हमारा फॉर्मूला। अब सर क्या n है? हाँ बेटा n है। A है? हाँ बेटा a है, ठीक है बॉस। क्या n है? हाँ बेटा n है। D है? हाँ बेटा d है। सारी चीजें जो इस फॉर्मूले में नीडेड है सब हमारे पास है, लगा दो आंसर आ जाएगा, ठीक है बॉस। तो जल्दी से सर हम फॉर्मूले में पहली पुट करते हैं। N अपॉन टू मतलब बेटा 24, that is 24 upon two sir, ठीक है बॉस। ओके, बड़ा ब्रैकेट, टू इंटू ए मतलब two into five Two into five plus n minus one, n का मतलब बच्चा ट्वेंटी फोर माइनस वन हो जाएगा इंटू डी, डी का मतलब बेटा थ्री। अब ब्रैकेट लगाओ क्लोज, ठीक है, सॉल्व करते हैं। इसको कट करेंगे बच्चों, ट्वेल्व आएगा तो ट्वेल्व लिखो बॉस जल्दी से, bracket close, bracket open, sorry, five two sir ten plus sir twenty four minus one twenty three, twenty three into three boss, twenty three into three sixty nine, ठीक है, सिक्सटी नाइन आ गया सर। लीजिए बॉस, सिक्सटी नाइन और ten seventy nine, twelve into seventy nine. Sir multiply करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा बॉस, ट्वेल्व नाइन जा वन जीरो एट की एट, टेन कैरी, ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर और टेन नाइनटी फोर, nine hundred and forty eight आ गया एडिशन सम। किसका सम आया boss? Sir sum of twenty four terms of this AP. इस एपी के शुरू शुरू के चौबीस टर्म्स, ट्वेंटी फोर टर्म्स जब ऐड करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आएगा बॉस। सामने से हट जाता हूं, जल्दी कॉपी कर लो, छोटा सा चुन्नू मुन्नू सा क्वेश्चन था, हो गया कंप्लीट? यस सर। चलो बॉस आगे बढ़ते हैं। This is question number two, this is question number two आपके सामने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दो मार्क्स में फंस सकता है और आता ही आता है बेटा। ये क्या है question? If the nth term of an AP is, nth term कैसे लिखते हैं सर? Nth टर्म कैसे लिखते हैं बॉस, जल्दी बताओ यार। सर nth टर्म अपन लिखते हैं ए एन, ए एन सर ये है nth term is of an AP is two n plus one, two n plus one. बस यहां पर एन दिख रहा, हां, आरएचएस में एन दिख रहा, हां। जैसे ही आपको इस टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएं कि nth term is equal to something in n, nth term is equal to something in n, in terms of n, उधर भी ए एन है और यहां भी एन है, तो बच्चों जब भी ऐसा क्वेश्चन आए समझ जाना ये स्पेशल क्वेश्चन है। यहां पर तुम्हें पहले n is equal to one रखना पड़ेगा, फिर n is equal to two रखना पड़ेगा, n is equal to three रखना पड़ेगा। कैसे रखना पड़ेगा चलो बताता हूं सर, जल्दी से बता दीजिए। चलो बॉस बताता हूं। देखो तुमने क्या करना है, तुमने जैसे ही ये देखा और तुम समझ गए कि सर ये तो n is equal to one वाला क्वेश्चन है, सर ये तो n is equal to two वाला क्वेश्चन है, ये तो n is equal to three वाला क्वेश्चन है। जैसे ही तुम समझ गए तुमने वैल्यू पुट करना शुरू कर दी। ए एन नहीं आएगा बच्चा, अब आएगा ए वन, ठीक है, A one is A only first term, ठीक है, is equal to sir two into one, two into one, n की जगह one plus one, sir A one आ गया थ्री।
ठीक है बॉस। ए, अब ए एन, इसमें फिर से एन की जगह टू रखना है बच्चों, ए एन की जगह टू रखना है, देखो एन की जगह टू रखना है, ठीक है sir, is equal to two into N की जगह सर टू, ठीक है boss, plus one, two into two plus one, sir कितना आया सर, आ गया फाइव। यस बेटा फाइव आ गया, बिल्कुल सही बात है सर। एन की जगह थ्री रखो, अब ए थ्री रख दिया सर थ्री, कितना आया boss, two into three plus one, two into three plus one, कितना आया बॉस, टू थ्री जा सिक्स और वन सेवन। आगे चलने की जरूरत नहीं है, हमारे पास एपी निकल के आ गई बॉस। क्या है एपी, देखो बेटा एपी बताता हूं तुम्हें। देखो सर जो हमारे पास arithmetic progression आ गई तीन टर्म्स की, वो ये है, चाहो तो चौथा टर्म भी निकाल सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। A one comma A two comma A three, ये है AP, A one comma A two comma A three comma dot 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 का मतलब बेटा ये खत्म नहीं हो रही, बहुत लंबी एपी है सर। ए वन है अपना थ्री कॉमा, फिर ए टू आया सर फाइव, एपी आ गई बेटा, फिर ए थ्री थर्ड टर्म आया seven comma dot dot dot. Sir यहां से निकालेंगे ए और डी, ए निकाल लो बॉस और डी निकाल लो। सर ए कैसे निकलता है, सर ए कैसे निकलता है, फर्स्ट टर्म होता है बच्चों ए, ए आ गया थ्री, और कॉमन डिफरेंस जो डी आता है बेटा वो आता है किसी भी टर्म से उसके पीछे वाला माइनस कर दो, फाइव माइनस थ्री, सर कितना आया, टू आया सर, इज इक्वल टू टू, ठीक है। ए आ गया, डी आ गया बॉस, हमें निकालना है find the sum of first n terms, sum of first n terms, n की जगह एन ही आएगा, इन्होंने एन की जगह कोई नंबर नहीं दिया कि find the sum of first fifteen terms, first twenty terms ना, इन्होंने कहा एन टर्म्स, तो अपन एन की जगह एन ही लिखा रहने देंगे, तो इसका मतलब हमारे आंसर में एन अवेलेबल रहेगा। S N sum of n terms का फॉर्मूला होता है sir n by two bracket two a plus bracket close n minus one bracket close d. मैं ब्रैकेट क्लोज बार बार बोल रहा हूं। तो सर एन की जगह हमें एन ही रखना है, हमें कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। Bracket open sir two into sir a क्या आया था, ए था बॉस थ्री, फर्स्ट टर्म है three plus bracket n minus one और डी की जगह बॉस अपन क्या लिखेंगे, डी की जगह अपन लिखेंगे टू, ठीक है, टू लिखो और बेटा इसको सॉल्व करो, बताओ क्या आया।
अब जब अपन इसको सॉल्व करेंगे ना बॉस, सॉल्व का मतलब क्या है, जैसे आपके ब्रैकेट में जो भी चीजें आ गई, जैसे ये आ गया बॉस, देखो एन अपॉन टू, जैसे अपन ने क्या लिखा n upon two bracket three two जा makes six plus two into n two n और माइनस टू इंटू वन टू, ठीक है। तो सिक्स माइनस टू भाई बॉस अपनी टू हो गया, six minus two sorry four हो गया, n by two bracket four by six minus two four हो गया, फोर प्लस टू एन, ठीक है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। फोर और टू एन बॉस, इन दोनों से एक काम करो, टू कॉमन खींच लो यार, टू कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो एन अपॉन टू इंटू, जैसे ही मैंने इससे और इससे टू कॉमन लिया बॉस, यहां बचेगा एन प्लस यहां बचेगा टू। अब ये टू क्यों बचेगा? अरे भाई टू टू जा फोर है ना, तो काहे के लिए समस्या कर रहे हो टू। अब ये मत कहना सर टू प्लस एन लिखना चाहिए, अरे एन प्लस टू भी लिख सकते हैं यार। टू से टू कट हो गया सर, क्या बचा सर? बचा n bracket n plus two, this is our answer sir, यही हमारा आंसर है। और अच्छे से लिखना है तो मल्टीप्लाई कर दो, n square plus two n, this is our answer, ठीक है। जल्दी से इसको कॉपी कर लो सो that अपन आगे बढ़ सकें। चलो भाई अब क्वेश्चन नंबर तीन पे चला जाए, थ्री पे चला जाए। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है सर, जल्दी से देख लेते हैं बॉस। ये क्वेश्चन नंबर टू अपना खत्म हो गया, let us move on to question number three. ये है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। पर यार क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छे से आप एक बार पढ़ लो। और क्वेश्चन नंबर थ्री ये रहा, the sum of n terms of an AP is इतना, ठीक है बॉस। यहां पर सम ऑफ एन टर्म्स दिया। अब मेरी बात सुनना, मैंने तुमसे क्या बोला, पिछला क्वेश्चन जो हमने किया लास्ट क्वेश्चन, उसमें हमने क्या देखा था, एनथ टर्म दिया था। यहां पे the sum of n terms दिया है, ठीक है। सम ऑफ एन टर्म्स कैसे लिखते हैं sir, S N, S N sir ये है सम ऑफ एन टर्म्स, ठीक है बॉस। इज इक्वल टू हमको दिया गया है कि भैया ऐसे लिखा जाएगा five n square upon two plus three n upon two, ठीक है सर। ये दिया गया है हमें सम ऑफ एन टर्म्स। अब मैंने तुमसे क्या बताया था कि अगर एलएचएस में भी एन अवेलेबल हो, ए एन, एस एन, ऐसा कुछ अवेलेबल हो, आरएचएस में भी बॉस ये ये एन एन दिख रहा है ना, एन अवेलेबल है आरएचएस में भी, समझ जाना सर ये N one, N two, N three रख के ही सॉल्व होगा, ठीक है बॉस। तो चलो सॉल्व करते हैं यार जल्दी से। <clears throat> जल्दी से अपन रखते हैं सबसे पहले sir n is equal to one, ठीक है sir, n is equal to one रख के अपन सॉल्व करते हैं, ठीक है बॉस। चलो एस वन आएगा सर, सम ऑफ वन टर्म। अब बच्चों सम ऑफ वन टर्म नाम की कोई चीज नहीं होती यार, है ना, सम ऑफ टू टर्म्स तो कम से कम चाहिए, तो दो सम, दो टर्म्स तो चाहिए तब सम कर पाओगे। एस वन का मतलब है सम ऑफ वन टर्म, और वन टर्म का सम नहीं होता तो पता ही है एस वन नहीं, अपन एस वन के नाम पे ए निकाल रहे हैं, फर्स्ट टर्म ही आ रहा है ये, ठीक है बॉस। तो एस वन जो अपन निकाल रहे हैं सर, ये five upon two into N की जगह सर वन लिखना है, तो वन का square plus three upon two into one, ठीक है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। सर ये एस वन के नाम पे अपन निकाल क्या रहे हैं भैया, एस वन के नाम पे बॉस अपन ए निकाल रहे हैं। मैं फिर बोल रहा हूं कि S one is A only. तो सर इसको कैलकुलेट करते हैं, क्या आएगा बॉस, ये आएगा sir five upon two into one का स्क्वायर वन, वो तो वन ही रहेगा है ना, तो five into five upon two into one, one plus three upon two sir, three upon two into one, three upon two ही रहेगा sir. Five plus three eight, eight upon two sir, eight upon two आ गया फोर, सर फोर आया एस वन। बेटा एस वन मैं फिर बोल रहा हूं is nothing, it is A, it is A, it is A, it is first term. तो सर फर्स्ट टर्म ए हमारे पास आ चला है फोर, ठीक है सर। नेक्स्ट एस टू निकालते हैं सर अपन, ठीक है, एस टू निकालते हैं सर अपन, ठीक है बॉस। चलो इसको दोबारा करना पड़ेगा लगता है, कोई नहीं दोबारा कर लेते हैं, जल्दी जल्दी से लिख लेंगे अपन, ठीक है। चलो देखो फिर से लिख लेते हैं, एस एन दिया गया है सर, एस एन दिया गया है five N square upon two sir plus three N upon two, ठीक है, एन इक्वल टू वन लिखा सर अपन ने, एन इक्वल टू क्या लिखा boss, N equal to sir हमने वन लिखा, एन इक्वल टू वन जैसे ही लिखा सर एस वन निकल आया, एस वन निकल आया, एस वन वन रखो भाई, five upon two into one square, five upon two into one square plus three upon two into one, three upon two into one, N की जगह वन रखा सर, सॉल्व किया तो हमने पाया एट अपॉन टू आया जो कि बन गया फोर। और फिर मैंने बताया बेटा S one sum of one terms ऐसी नाम की कोई चीज नहीं होती है, ये ए है, ये हमारा फर्स्ट टर्म ही आ गया फोर।
ठीक है, next sir n is equal to 2 रखिए। अब n is equal to 2, बस दो रखना बेटा, सम में जब भी सम वाला क्वेश्चन रहे ना, S n is equal to something, तो बस S2 तक रखा करो। सर S2 निकाल लीजिए, S2 तो सर जल्दी से सॉल्व कीजिए, five upon two into n square मतलब two square, two into two लिख देता हूं टू स्क्वायर को, ठीक है boss, plus three upon two plus three upon two into n into n का मतलब इंटू टू। सर टू से एक टू कट गया, टू से एक टू कट गया, फाइव टू टेन और थ्री थर्टीन। सर ये थर्टीन आया। बच्चों ये जो थर्टीन आया ना, ये जो थर्टीन आया ना, बहुत गौर से सुनना, ये थर्टीन एस टू है। बच्चों देखो गौर से देखो यार, S two is equal to thirteen. S two का मतलब होता है सम ऑफ टू टर्म्स, शुरू शुरू के दो टर्म्स का सम। तो sir S two is actually A one plus A two. हाँ बिल्कुल सही बात है boss, A one plus A two है ना, is equal to sir thirteen. कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, यही तो एस टू का मतलब है, शुरू शुरू के दो टर्म्स का सम। सर ए वन तो ए ही होता है, हाँ यार सही कह रहे हो, ए वन तो ए ही होता है। ए टू का फॉर्मूला होता A plus two minus one D, N minus one D, N की जगह टू रख देना तो ए प्लस डी आएगा बॉस। ए टू की जगह आया sir A plus one D या simply A plus D is equal to sir thirteen. Sir A और A two A, A four है बेटा, फोर और four eight plus D is equal to thirteen. Sir D की वैल्यू आई thirteen minus eight five, common difference आ गया सर फाइव। लीजिए सर कॉमन डिफरेंस आ गया फाइव। सर जल्दी से लिख दीजिए common difference D is equal to five, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है सर। अब क्या करें, find twentieth term. Sir A twenty निकालना है, ए ट्वेंटी फॉर्मूला क्या होगा, A plus N minus one D, N बेटा ट्वेंटी है तो A plus twenty minus one यानी नाइनटीन, तो A plus nineteen D, A plus nineteen D, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। ए की जगह four plus nineteen into D यानी nineteen into five, nineteen five जा नाइनटी फाइव, नाइनटी फाइव और फोर बॉस, नाइनटीन फाइव जा नाइनटी फाइव और फोर नाइनटी नाइन, हमारा आंसर आ गया sir ninety nine. This is our answer.
कोई समस्या तो नहीं बेटा? जल्दी से देख लो सो that अपन आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल सकें। जल्दी से कॉपी कर लो, आगे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे जल्दी से फ्लाइंग जंप मारते हैं, ठीक है। चलो done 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 sir. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 ये रहा sir. Find the number of terms in AP. भैया एपी क्या दी गई है सर? एपी दी गई है 63 comma 60 comma 57 comma dot dot dot, ठीक है, ये दी गई है, ठीक है सर। सर हमसे पूछा गया find the number of terms, आप एन निकालो, number of terms means n, ठीक है सर। एन निकालते हैं तो n is equal to question mark, n is equal to question mark. Sir क्या कंडीशन दी है कि एन निकालना है? So that their sum is 693, their sum is S N दिया हुआ है, कितने नंबर्स का सम है मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ एस एन दिया गया है 693। बस आराम से हो जाएगा, बिल्कुल तसल्ली से इजीली हो जाएगा। देखो कैसे, ए निकालो और डी निकालो सर। सर ए क्या होगा? ए होगा 63, ए होगा सर 63, इधर नहीं लिखते हैं यार, यहां लिख देते हैं सर। ए होगा अपना फर्स्ट टर्म 63 और डी होगा कॉमन डिफरेंस, सेकंड वाले से उसके पीछे वाला माइनस कर दो, 60 माइनस 63 माइनस का 3 आएगा बॉस। मैं फिर बोल रहा हूं 60 माइनस उसके पीछे वाला नंबर, 57 से 60 माइनस कर दो या 60 से 63 माइनस कर दो, किसी भी नंबर से उसके पीछे वाला माइनस कर दो, डी आ जाएगा, ठीक है सर। सर एन निकालना है तो एस एन का फॉर्मूला इसके नीचे लिखेंगे, that is n by two bracket two a plus n minus one d, two a plus bracket n minus one bracket close d, और इक्वल टू में 693 चल ही रहा है सर, 693। सम के फॉर्मूले से जब एन निकालो तो समझ जाना एन स्क्वायर में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, एन स्क्वायर में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। चलो बॉस निकालते हैं, n upon two bracket two into a two into a two into sixty three, two into sixty three plus bracket n minus one, n minus one d, d क्या है बॉस? डी माइनस थ्री है, माइनस थ्री लिखो, bracket close is equal to 693।
सिक्स नाइनटी थ्री, ठीक है। चलो <clears throat> मल्टीप्लाई करेंगे तो 126 आएगा, थोड़ा नीचे लिखता हूं, 126 आएगा सर, ठीक है। Minus three into n minus three n आएगा sir, minus three into minus one plus का थ्री आएगा सर, ब्रैकेट में क्लोज कीजिए सर, एन लगाइए, ठीक है सर। कोई समस्या तो नहीं सर? नहीं सर, कोई समस्या नहीं है। अपॉन में जो टू है ना बेटा, वो 693 के पास जा रहा है, 693 के पास जा रहा है, जो इंटू टू हो जाएगा, ठीक है बॉस। तो भैया n into bracket 126, 126 क्या, 126 और 3 129 हो जाएगा sir, minus three n is equal to six ninety three into two, two three जा सिक्स, टू नाइन जा एटीन की एट, वन कैरी, टू सिक्स जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, वन थ्री एट सिक्स, ठीक है बॉस, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। एन का मल्टीप्लाई अंदर करो तो आएगा 129 इंटू एन, 129 एन। एन का मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई इसमें करो तो माइनस का थ्री एन स्क्वायर हो जाएगा sir, is equal to 1386, ठीक है सर। इन सबको वहां बुला लो, एन स्क्वायर प्लस में बन जाएगा, ठीक है। जैसे ही तुम उधर बुलाओगे तो क्या हो जाएगा, n square will go and form plus, positive बन जाएगा। यहां जीरो हो जाएगा, थ्री एन स्क्वायर वहां गया माइनस का, तो भैया प्लस का बन गया थ्री एन स्क्वायर, प्लस का 129 उधर गया, माइनस का 129 एन बन गया, और ये पॉजिटिव था 1386 प्लस का ही रहेगा, प्लस 1386। अब सर ये पूरी इक्वेशन उठाते हैं अपन, यहां रखते हैं three n square minus one twenty nine n, one twenty nine n plus one three eight six, plus one three eight six is equal to zero, ठीक है सर, ठीक है। अब यहां से थ्री कॉमन ले लो, थ्री कॉमन लिया सर, ब्रैकेट में आया sir n square minus three four जा ट्वेल्व, फोर्टी थ्री आएगा बेटा यहाँ, थ्री एन प्लस थ्री से जब इसको डिवाइड करेंगे या कॉमन लेंगे तो ये आएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है, थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री टू जा सिक्स, सर ये आया। थ्री को वहां भेजो, जीरो के साथ डिवाइड करेगा, खत्म हो जाएगा। हमारी quadratic equation I n square minus forty three n plus four sixty two is equal to zero upon three zero, ठीक है, जीरो अपॉन थ्री जीरो रहेगा। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें करनी है बॉस सॉल्व, या जिसको हम कहते हैं फैक्टराइज। चलो फैक्टराइज कर लेते हैं, कैसे करेंगे सर, देखो मिडिल टर्म स्प्लिट फैक्टर से करने से अच्छा है अपन इसको करते हैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से, ठीक है सर। ये वन है, वन है ना, ए वन हो गया, ए वन हो गया, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला याद है ना सर, बी हो गया अपना माइनस का 43, ठीक है, मिडिल टर्म स्प्लिट से भी हो जाएगा, और सी हो गया अपना six, four sixty two, four sixty two. Middle term split से करके देखें क्या, 462 का, रुक जाओ, प्राइम फैक्टराइजेशन करके देखते हैं, हो सकता हो जाए, है ना, हो सकता क्या, हो ही जाएगा। 2 3 1, 3 से गया, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, यस हो जाएगा यार, इससे तो ईजिली हो गया। 7 से 11 और 11 से 1, अपन को बीच में 43 चाहिए, राइट। 33 और 14 नहीं, 21, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और 22, यस हो गया, रहने दो, अपन मिडिल टर्म स्प्लिट से ही कर रहे हैं, इससे हो गया यार बॉस, है ना, इससे हो गया। चलो इसको जल्दी से इरेज कर देते हैं यार, इसको इरेज करो सर, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलो ये इरेज, 21 एंड 22 आ गया मिडिल टर्म स्प्लिट से, 21 एंड 22, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, 21 एंड 22 आ गया सर, ठीक है। तो सर 1 एन स्क्वायर को ऐसे ही लिखा, 43 को I am writing like minus का 21 एन और माइनस का 22 एन, जो कि माइनस का 43 बना देगा, और जब आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो 462 आ जाएगा, plus 462 is equal to 0। इन दोनों से कॉमन ले लो, एन कॉमन आ जाएगा सर, ब्रैकेट में बचेगा एन माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है। इन दोनों से माइनस का 22 कॉमन ले लो सर, ब्रैकेट में बचेगा n minus twenty one is equal to 0। N minus twenty one हो गए भैया कॉमन, और एन माइनस ट्वेंटी टू बचा दूसरे ब्रैकेट में। फैक्टराइजेशन तो यार आई होप आता होगा। अब जब इसको तुम इक्वल टू 0 रखोगे, n minus twenty one is equal to 0, और जब तुम इसको इक्वल टू 0 रखोगे, n minus twenty two is equal to 0, तब तुम्हें पता चलेगा कि सर यहां से एक एन की पॉजिटिव वैल्यू आ रही है 21, और सर यहां से एक एन की पॉजिटिव वैल्यू आ रही है 22, सर दो आंसर कैसे हो सकते हैं? इतना कॉपी करो, फिर अपन डिस्कस करेंगे एक्सप्लेन द डबल आंसर। जल्दी से इतना कॉपी करो boss, then we will discuss the double answer, ठीक है। कॉपी कर लेना बेटा, आई होप कि आप कॉपी कर रहे हो। पानी दो पानी।
डन कर लिया बॉस। चलो अब बात ऐसी है, गौर से सुनना कि यार अपने पास दो आंसर आ रहे हैं, एक्सप्लेन दी डबल आंसर। इन्होंने कहा भैया डबल डबल दो दो आंसर कैसे आ सकते हैं, तो चलो उसका भी एक्सप्लेनेशन देखते हैं अपन, ठीक है। N is equal to 21, n is equal to 22। मैं इसको इरेज कर दूं क्या पूरा, ठीक है, कोई समस्या तो नहीं। N is equal to 21, n is equal to 22। अपन को एक्सप्लेन करना है कि बॉस ये दो दो आंसर कैसे आ रहे हैं, n 21, n 22, ठीक है। चलो इसको इरेज कर दिया। अब दोनों ही आंसर सही है, कैसे सही है देखो यार, देखो व्हाइट कलर से लिखते हैं, नहीं इससे लिखेंगे सर। जब n 21 हो और जब n 22 हो, पहले अपन 21 को चेक कर लेते हैं, ठीक है, ओके सर, सुनना गौर से। एक फॉर्मूला है सम ऑफ एन टर्म्स का boss, sum of n terms का एक फॉर्मूला है n upon two bracket a plus l, first plus last. मान के चलो कि हमारे पास 21 टर्म्स हैं, सीरीज है हमारे पास 63, comma 60, comma 57, comma dot dot dot, और हमारे पास जो लास्ट टर्म पूरा ट्वेंटी फर्स्ट टर्म है वो ए ट्वेंटी वन है लास्ट, ठीक है सर, ठीक है। फाइंड करो यार ए ट्वेंटी वन है क्या, इक्कीसवां टर्म है क्या बॉस, चलो निकालते हैं सर, ए ट्वेंटी वन निकाल लेते हैं सर। ए ट्वेंटी वन का फॉर्मूला होगा sir a plus twenty d, सही बात है यार, ए प्लस ट्वेंटी डी। तो सर ए क्या है, ए है sixty three plus twenty into d, twenty into minus three, तो ये आया sir sixty three minus sixty that is three. A twenty one आया सर थ्री, ए ट्वेंटी वन आया थ्री। तो इसका मतलब अगर मैं सम ऑफ एन टर्म्स की बात करूं, सम ऑफ 21 टर्म्स की बात करूं, तो सर 21 अपॉन टू, एन की जगह 21 अपॉन टू, इक्कीस टर्म्स है, 21 upon two bracket first plus last, first 63 Plus last three, last last A twenty one is last, A twenty one is last, ठीक है, ए ट्वेंटी वन लास्ट टर्म है बॉस, तो इसको थ्री लिखेंगे सर। ये आया twenty one upon two into sixty six, two से सिक्सटी सिक्स कट कर देंगे, ट्वेंटी वन इंटू थर्टी थ्री आ जाएगा, twenty one into thirty three, twenty one three जा सिक्सटी थ्री की थ्री सिक्स कैरी, ट्वेंटी वन थ्री जा सिक्सटी थ्री और सिक्स सिक्सटी नाइन, सिक्स हंड्रेड and ninety three आ गया अपना आंसर नंबर वन। सिक्स नाइनटी थ्री था sir sum of n terms. Twenty one वाला मैंने आपको ये सॉल्व करके दिखा दिया, जल्दी से कॉपी कर लो कि sir twenty one, n is equal to twenty one बिल्कुल सही तरीके से सर सेटिस्फाई कर रहा है कंडीशन को, ठीक है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है बॉस, आगे चले। चलो मूविंग अहेड, आगे चलते हैं सर। अब सर हमको 22 के लिए भी सॉल्यूशन देना है। अब गौर से सुनना यार, तरीका समझना, तरीका समझना, क्योंकि यहां पर बच्चे लड़खड़ा जाते हैं, क्योंकि एक्सप्लेन द डबल आंसर लिखा तो हमें डबल आंसर एक्सप्लेन करना पड़ेगा। सर एस ट्वेंटी वन कितना आया? एस ट्वेंटी वन आया सर, इधर ऊपर लिख लेते हैं, सम ऑफ ट्वेंटी वन टर्म्स आया सर सिक्स नाइन थ्री, यही आया ना एस ट्वेंटी वन, कोई समस्या तो नहीं? नो सर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब मैं इसको कर रहा हूं इरेज, ठीक है, इसको करूंगा मैं इरेज, कर दूं क्या? ठीक है सर, कर दूं। N is equal to twenty one, जब इतना कर दो ना काम, जब इतना काम हो जाए तो लास्ट में लिख देना n is equal to twenty one, satisfy the condition, it is our answer, इतना लिख देना, ठीक है। अब चलते हैं n is equal to twenty two के एक्सप्लेनेशन के लिए, ठीक है सर, ओके। जब n 22 है, अभी n 21, अब n 22 की बात कर लेते हैं, तब सर फॉर्मूला यही वाला लगाते हैं पहले, S n is equal to boss n upon two bracket, n upon two bracket first plus last, A plus L, first plus last, last यहां बाईसवां टर्म है। सीरीज कुछ इस प्रकार है sir, sixty three comma sixty comma fifty seven comma dot dot dot, और अपने पास मान के चलो बच्चों, मान के चलो अपने पास बाईस टर्म्स हैं, ए ट्वेंटी टू है अपने पास, ये लास्ट टर्म है, this is our last term, ठीक है सर।
ठीक है, लास्ट टर्म है। चलिए सर ए बाईस ढूंढते हैं, ए बाईस ढूंढते हैं। फॉर्मूला क्या होगा बच्चा? A plus twenty one D, A plus twenty one D, है ना। चलो ए क्या है सर? ए है सिक्सटी थ्री, ठीक है sir, plus twenty one into D, D minus three है sir, twenty one into minus three. Sir जब आप माइनस थ्री का मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन में करोगे तो सिक्सटी थ्री आएगा माइनस का, ये माइनस का सिक्सटी थ्री आएगा sir, sixty three minus sixty three sir zero आ गया। सर ये लास्ट टर्म ए ट्वेंटी टू आया जो सर ये लास्ट टर्म है हमारे लिए, ये सीरीज में मान के चलो ये लास्ट टर्म है आखिरी। सर पूरे बाईस टर्म्स का आप सम निकालते हैं सर, सम ऑफ बाईस टर्म्स, ट्वेंटी टू टर्म्स, ये एस एन वाला फॉर्मूला लगा रहा हूं बेटा, ठीक है, is equal to N upon two boss, मतलब बाईस, twenty two upon two bracket first sixty three plus last यानी ए ट्वेंटी थ्री जो ए ट्वेंटी टू जो कि जीरो है। सर इससे इसको काटेंगे, ये आएगा इलेवन इंटू सिक्सटी थ्री, ठीक है सर, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, थ्री कैरी, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स और थ्री सिक्सटी नाइन, सिक्स नाइनटी थ्री ये भी आया, सिक्स नाइनटी थ्री ये भी आया। इसका मतलब सर इस सीरीज में सम ऑफ ट्वेंटी टू टर्म्स भी सिक्स नाइनटी थ्री आ रहा है, मतलब सम ऑफ इक्कीस टर्म भी सिक्स नाइनटी थ्री, सम ऑफ बाईस टर्म्स भी six ninety three. Answer is for n is equal to twenty two the series is satisfied. बिल्कुल n is equal to twenty two भी हमारा आंसर है। मतलब कितने टर्म्स का सम सिक्स नाइनटी थ्री होगा, इक्कीस टर्म्स का भी सिक्स नाइनटी थ्री सम होगा और बाईस टर्म्स का भी सिक्स नाइनटी थ्री होगा। दैट्स इट। जल्दी से बच्चा कॉपी कर लो, ठीक है, जल्दी से कॉपी कर लो so that we may move on to question number five. चलो बॉस क्वेश्चन नंबर फाइव ये रहा। Find the sum of first n terms of an AP. If the sum of first n terms of an AP is given by, ठीक है भाई, इजी है, रिपीटेड क्वेश्चन है, राइट, रिपीटेड क्वेश्चन है, बिल्कुल भी अलग नहीं है भाई, अपन ने आज इसी को अच्छे से समझा है। सम ऑफ एन टर्म्स हमें गिवन है बच्चों थ्री एन स्क्वायर, यार अब तो देख के पहचान गए होगे ना, three n square minus n, है ना। चलो यहां भी एन, यहां भी एन, तो भैया यहां वन और यहां वन रखो, आ गई याद, n is equal to one रखने वाला क्वेश्चन है ये। तो सर यहां एस वन रखते हैं is equal to three into one square, three into one square minus n का मतलब है minus one, three into one वही one minus one, three minus one two आएगा सर, टू। और बच्चों मैं पहले ही बता चुका हूं S one sum of one terms नहीं होता, this is A. S one के नाम पे बच्चों हम ए निकाला करते हैं, तो ए आ गया सर टू, ए आ गया सर टू, ठीक है बॉस।
Sir n is equal to अब टू रख के देखते हैं, ठीक है सर, एस टू हो जाएगा, एन की जगह टू रखना है अपन को, ठीक है boss, is equal to three into two square, three into two square minus n मतलब माइनस टू, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस टू टेन आया बच्चों, ये आया इक्वल टू टेन। सर ये टेन आ गया। ये जो एस टू आया ना बच्चों, ये बहुत खिलाड़ी चीज है, ये बहुत खिलाड़ी चीज है। जो एस टू आया ना, S two is equal to ten, ये बहुत खिलाड़ी चीज है। खिलाड़ी इन द सेंस सर ये S two is actually A one first term और एस टू का मतलब है दो टर्म्स का सम और ए टू, इन दोनों का एडिशन, इन दोनों का सम टेन आ रहा है सर, बिल्कुल सही बात है। A one sir, A one A ही होता है, टू प्लस ए टू का फॉर्मूला होता है A plus two minus one D, यानी A plus one D, A plus one D that is D is equal to sir ten. Sir ये भी टू होगा, हाँ यार टू और टू, ये भी टू होगा सर, हाँ four, four plus D is equal to ten. Sir D कितना आया सर, डी आ गया ten minus four six, sir D आ गया सिक्स। <clears throat> लिख लो भाई, यहां लिख लो भाई साहब, डी आ गया सर सिक्स, सिक्स आया ना, हाँ सिक्स आया। ए और डी आ जाए समझ लो आपका आधा क्वेश्चन तो वैसे ही सॉल्व हो गया। फाइंड द ट्वेंटियथ टर्म, बीसवां टर्म निकालना है, ए ट्वेंटी निकालना है boss. A twenty formula A plus nineteen D हो जाएगा, A plus N minus one यानी twenty minus one that is nineteen D. Sir A क्या है, ए है बच्चों टू प्लस नाइनटीन इंटू डी क्या है, डी है बच्चों सिक्स, नाइनटीन सिक्स जा वन वन फोर, ठीक है, नाइनटीन सिक्स हाँ सही है यार, वन वन फोर, वन वन फोर और टू तो ये आ जाएगा हमारा one one six answer. This is our answer A twenty they were asking, right. तो सर फिफ्थ भी कंप्लीट हो गया है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो या जो भी तुम्हें समझ में आए वो कर लो भाई, लेकिन बस समझ लो यार, है ना। चलो erasing this and moving on to next one. Sir आगे चलते हैं। ये है हमारा question number six, find the sum of 24 terms. S twenty four निकालना है बॉस, एस ट्वेंटी फोर। फॉर्मूला क्या होगा? Formula sum of n terms वही n by two bracket two A plus N minus one D. गौर से सुनो <clears throat> यार, इसको एक और तरीके से कर सकते हैं, बताऊं कैसे, सुनना मेरी बात। अगर देखो मैं तुम्हें फॉर्मूले बता देता हूं। पहला फॉर्मूला होता है सम ऑफ एन टर्म्स का, जो सबसे ज्यादा यूज होता है, it is n by two bracket two A plus bracket n minus one N minus one into D और ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। ये होता है, ये सबसे ज्यादा यूजफुल, अ, माना जाता है फॉर्मूला। अब सर दूसरा फॉर्मूला जो मेरा मोस्ट फेवरेट है, मेरा फेवरेट है, पर्सनल फेवरेट, वो ये है sir, S N is equal to N by two bracket first term plus last term. Last term की जगह मेरी बात सुनना, मैं इससे करवाना करवाने वाला हूं, फर्स्ट से तो आप कर ही लोगे, मैं इस वाले से सेकंड वाले से करवाऊंगा, ठीक है। <clears throat> व्हाइट से लिख लेते हैं थोड़ा सा। सर हमें 24 टर्म्स, 24 टर्म्स का सम चाहिए। अब देखना मेरी बात, जैसे अपना ए वन हो गया, कॉमा ए टू हो गया, comma A three, A four, A five, अपन को 24 टर्म्स से मतलब है, तो मतलब ए ट्वेंटी फोर। तो बच्चों ये हो गया फर्स्ट टर्म यानी ए, और ये किसकी भूमिका निभाएगा, ये लास्ट टर्म की भूमिका निभाएगा यानी एल, है ना। एन अपने पास 24 है ही, एन 24 है, ए अपन निकाल लेंगे, एल अपन निकाल लेंगे, बस इस फॉर्मूले में रखो वैल्यू और आंसर, बल्ले बल्ले। तो सर सबसे पहले जो ए एन हमें दिया है, A N is equal to three plus two N, A N is equal to three plus two N sir, इसमें एन की वैल्यू हम 1 पुट करते हैं सर, ठीक है। क्या पुट करते हैं बॉस, 1। सर एन की value let us put is equal to 1, A one आ जाएगा, फर्स्ट टर्म आ जाएगा 3 प्लस 2 इंटू 1, तो 2, 2 इंटू 1 2, तो ये 5 आ जाएगा सर। देखो बॉस ये फर्स्ट आ गया 5, तो इसको लिख लेते हैं इज इक्वल टू 5। चलो लास्ट टर्म ए ट्वेंटी फोर और निकालते हैं बच्चों, एन की जगह आपको 24 रखना पड़ेगा, आप 24, ए एन की जगह 24, तो A twenty four is equal to 3 plus two into N, three plus two into twenty four, three plus two into twenty four रखेंगे अपन, एन की जगह 24, तो 24 टू ज़ा 48, 48 के बाद 49, 50, 51, सर ये आ गया 51 सर। तो ये एल ए ट्वेंटी फोर जो आया दैट इज 51, ठीक है, ये 51 आ गया। A twenty four will play role of last term, भाई यहां वैल्यूज रख दो, आंसर ले लो अपना, ठीक है। सर एन अपॉन टू का मतलब है एन, सर एस ट्वेंटी कितना निकालना है बॉस, 24 निकालना है, एस ट्वेंटी फोर, तो बस बच्चों twenty four upon two, twenty four रखना पड़ेगा इनकी जगह, bracket first plus last, first term है सर ए फाइव आया, लास्ट टर्म सर यहां पर 24वां टर्म है, हमें चौबीस, ट्वेंटी फोर टर्म्स का सम चाहिए, तो 24वां टर्म लास्ट है जो कि 51 है, 51। इसको डिवाइड करेंगे आएगा 12 into fifty five, fifty six, fifty six, twelve into fifty six, ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू की टू सेवन कैरी, ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, सिक्सटी और सेवन सिक्सटी सेवन, सिक्स सेवेंटी टू। ये हो गया सर अपना एस ट्वेंटी फोर और यही हमें निकालना था। ठीक है, बढ़िया क्वेश्चंस थे यार, अच्छे थे। आज हमने A N is equal to something in N, S N is equal to something in N, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस सीख लिए। ठीक है बॉस, चलो तो बढ़िया रहा, आई होप मस्त मजा आया होगा। ठीक है, तो बॉस यहीं पर समाप्त होता है ये वाला सेशन, और ऑब्वियसली आगे नेक्स्ट लेक्चर भी आएगा, पार्ट फाइव भी आएगा, part four, part five, part six, देखते हैं कितने पार्ट्स आते हैं। ठीक है, आप हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हो। वेबसाइट पर जाके सिर्फ आपको सर्च करना है गूगल पे W W W dot magnet brains dot com, आपको हमारी वेबसाइट ओपन मिल जाएगी। वेबसाइट मिल जाए तो आप वेबसाइट पे पढ़ाई कर सकते हो, क्योंकि वेबसाइट पे जो आप वीडियोस देखोगे they will not have any ad, और बढ़िया वाला एक्सपीरियंस आपका होने वाला है वेबसाइट पे भी पढ़ाई करने का। आप हमारा ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हो, उसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ गूगल प्ले स्टोर पे जाके सर्च करना पड़ेगा Magnet Brains, आपको हमारा ऐप मिल जाएगा। ऐप मिल जाए तो ऐप को इंस्टॉल कर लो भाई, रिव्यूज करो, रेट करो उसको, और बढ़िया आगे से पढ़ाई करो उसमें भी। ठीक है, चलिए जल्दी मिलते हैं next session. Till then happy learning, take care, bye.